हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे Vk special यूट्यूब चैनल पे। और आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा Google Drive में फोल्डर को कैसे डिलीट करते हैं। आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आप भी Google Drive एप्लीकेशन को यूज करते हो और आपसे भी बहुत ज़्यादा फोल्डर बन चुके हैं, तो आप अगर उन फोल्डर को डिलीट करना चाहते हो तो आप कैसे डिलीट करोगे, मैं इसी वीडियो पर आपको बताने वाला हूँ। तो आज की इस वीडियो को आप आखिरी तक देखना। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आओ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। तो चलो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गाइस आपको क्या करना है, आपको Google Drive एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। एंड जैसा आप ओपन कर लोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आ जाएगा। अब आपके सामने जो भी आपने फोल्डर बना रखे हैं वो फोल्डर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो आपको जिस भी फोल्डर को डिलीट करना है, हटाना है, तो सिंपल सा आपको उस वाले फोल्डर में एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा बाजू में थ्री लाइन वाला, तो आपको थ्री लाइन वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे कि आप देखोगे हमारा में एक फर्स्ट फोल्डर है, 2023 फोटो के नाम से ये फोल्डर है एंड इसको हमको डिलीट करना है। तो इसके बाजू में एक ऑप्शन मिल रहा है थ्री लाइन वाला, तो मैं इधर पर क्लिक कर दूंगा। तो आपको इधर पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और इधर पर आपको बहुत ज़्यादा ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। तो सिंपल सा आपको क्या करना है, आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और इधर पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा लास्ट में रिमूव वाला, तो आपको रिमूव वाले ऑप्शन में क्लिक करना होगा। एंड जैसा आप रिमूव वाले ऑप्शन में क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आ जाएगा। एंड इधर पर आपके सामने देखने के लिए मिल जाएगा मूव वाला ऑप्शन, तो आपको क्लिक करना है। एंड जैसा आप क्लिक कर दोगे तो आपका जो फोल्डर है वो हट जाएगा, डिलीट हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप ड्राइव एप्लीकेशन से अपने फोल्डर को हटा सकते हो। अगर आपने बहुत ज़्यादा फोल्डर बना लिए हैं तो आप कुछ इस तरह से हटा सकते हो। उम्मीद है आपकी प्रॉब्लम सोल्व हुई होगी और आपको ये वीडियो भी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना, अगली वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट मिलता है। एंड चैनल पर नया हो तो सब्सक्राइब कर देना ऐसी वीडियो देखने के लिए। Thanks for watching, bye bye.
It's not a game, it's a rage thing.